हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। दोस्तों, यह बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जिन व्यक्तियों ने vikas multicorp लिमिटेड share को होल्ड करा हुआ है, तो डेफिनेटली वीडियो अंत तक देख लेना भाई, स्किप करने की आवश्यकता नहीं है। बहुत तगड़ी लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आ रही है vikas multicorp share की, इसलिए कह रहा हूँ वीडियो को अंत तक देख लेना। बहुत बड़ा गेम खेला जा रहा है, ठीक है, इसलिए कह रहा हूँ। थोड़ा गेम के बारे में आपको बता समझा देता हूँ गेम क्या चल रहा है। जैसे मैंने आपको बताया था, लगातार जो मालिक है अपनी होल्डिंग कम कर रहे हैं। और दोस्तों मार्च, जैसे मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम कि मार्च एंडेड क्वार्टर की जो आपकी शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो बहुत जल्द रिवील होने वाला है vikas multicorp का। और दोस्तों कल इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील हो चुका है। मालिकों ने दस परसेंट का, सॉरी चौदह परसेंट का माल चेप दिया है पब्लिक को, ठीक है, चौदह परसेंट का माल चेप दिया है पब्लिक को। और आज दोस्तों देखा होगा आपने कितना अच्छा वॉल्यूम के साथ स्टॉक ऊपर गया। मतलब टोटली एक तरफ तो प्रमोटर माल बेच रहे हैं और दूसरी तरफ प्राइस ऊपर भगाने का प्रयास कर रहा ताकि और पब्लिक आए, स्टॉक को बाय करे और हम दोबारा से और अपनी होल्डिंग बेच सके। ये गेम को समझो भाई, बहुत बड़ा गेम है, इसलिए कह रहा हूँ वीडियो अंत तक देख लेना, ठीक है भाई। तो स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। स्टार्ट करने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और अगर इस वीडियो को शेयर करते हो फेसबुक में, फेसबुक में शेयर करते हो तो डेफिनेटली इस संडे को एक क्लास होने वाली है, ठीक है, जिसमें सिखाऊंगा कि कैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस में काम किया जाता है। अगर आपको सीखना है शेयर कर देना वीडियो को फेसबुक में, और शेयर करने के बाद we are stocks करके हमारी आईडी है इंस्टाग्राम की, वहाँ पर हमें हाई भेज देना, ठीक है भाई। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में Vikas Multicorp limited share NSE BSE दोनों में लिस्टेड कंपनी है। आज स्टॉक का प्राइस तीन परसेंट के आसपास ऊपर था, टू पॉइंट एट फाइव के आसपास ट्रेड कर रहा है। और जैसे आपको पता है, हमने आपको बहुत क्लियर वर्डों में कहा है, जैसे स्टॉक दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जाएगा आप स्टॉक को सेल कर देना। और अब आपको दिखाता हूँ कि स्टॉक में क्या गेम खेला जा रहा है, बहुत स्मार्टली प्ले करा जा रहा है। न्यूज़ भी दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले दिखाता हूँ स्टॉक की न्यूज़, उसके बाद दिखाता हूँ स्टॉक का चार्ट, ठीक है। स्टॉक का चार्ट भी बहुत ज़बरदस्त है भाई, ये लास्ट मौका होगा इस स्टॉक से एग्जिट मारने का, इसके बाद शायद आपको कभी मौका ना मिले। पहले बोल दिया, अभी भी रिपीट कर रहा हूँ, लास्ट मौका होगा एग्जिट करने का, इसके बाद शायद आपको कभी मौका ना मिले भाई। बाकी आपकी मर्जी भाई, आपका पैसा है, आपको अच्छा पता होगा कि आपको कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है और कहाँ नहीं करना है। तो मैं लेके चलता हूँ भैया vikas multicorp share की लेटेस्ट न्यूज़ जो इस प्रकार से है। दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हो vikas multicorp limited share का मैंने bse में डेटा खोल रखा है, ठीक है। आपको नीचे लेके चलता हूँ।
देख सकते हो जो लेटेस्ट अनाउंसमेंट हुई है vikas multicorp share में, वो इस प्रकार से 21 अप्रैल को देख सकते हो दोस्तों आप, मार्च एंडेड क्वार्टर के शेयर होल्डिंग पैटर्न रिवील किए गए हैं। मैं आपको दिखाता हूँ इस न्यूज़ के अंदर क्या है। तो देख लीजिए दोस्तों, आप न्यूज़ देख सकते हो, न्यूज़ में क्या है। मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो मैं क्लिक कर रहा हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न में, आपको दोस्तों अब क्या दिख रहा है, एक बच्चा भी आपको बता सकता है कि स्टॉक में क्या चल रहा है। सितंबर क्वार्टर में तिरपन परसेंट के आसपास मालिकों की होल्डिंग थी, दिसंबर में तैंतीस परसेंट हो गई, मार्च में आते थे बीस परसेंट हो गई। मतलब मालिक प्रमोटर्स अपने माल लगातार चेप रहे हैं किसको, पब्लिक को, ठीक है, पब्लिक को। जी हाँ दोस्तों, पब्लिक को माल चेपने में लगे। जैसे मैंने आपको बतलाया था ये होगा, लगातार पब्लिक को माल चेपा जा रहा है। अगर आपने स्टॉक को बाय किया हाल फिलहाल के दिनों में या सोच रहे हो करने की, तो भाई स्टॉक को बाय बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है, बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपने कर लिया है तो भाई स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग कर लेना और दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जो अभी चार्ट में दिखलाऊंगा उसके नीचे स्टॉप लॉस मेंटेन कर लेना। जो स्टॉप लॉस मैंने आपको बोल रखा है क्लोजिंग बेसिस में, जो अभी तक हमारा हिट नहीं हुआ है, उसको लगा लेना। अब ये स्टॉक आपको थोड़ी सी ऊपर की मूव दिखाएगा, वो अपॉर्चुनिटी होगी स्टॉक से एग्जिट मारने की। जी हाँ दोस्तों, क्यों होगी, लेके चलता हूँ स्टॉक के चार्ट की तरफ ताकि आपको थोड़ी और आसानी हो जाए स्टॉक को समझने में। अगर बात करते हैं स्टॉक के प्रॉफिट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक की प्रॉफिट दिखाने से पहले इसके डिलीवरी परसेंटेज आप देख लो, लगातार जो परसेंटेज रेशियो है वो अच्छा है। इसका मतलब सीएनसी ऑर्डर में लोग घर लेके जा रहे हैं माल को, और इसमें सिर्फ रिटेल का पार्टिसिपेशन है और किसी का नहीं है। जिन लोगों ने स्टॉक को काफ़ी ऊपर के लेवल में बाय किया है वो लगातार स्टॉक को एवरेज करने में लगे और यही गलती कर रहे हैं। आपको याद होगा स्टॉक साढ़े छः रुपये के प्राइस में हमने आपको क्लियर वर्डों में कहा था बाय नहीं करना है, आपको से बाय नहीं करना है। साढ़े तीन रुपये के आसपास मौका मिला था, हमने आपको बहुत क्लियर कहा था अगर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो तो कर सकते हो। मैंने खुद तीन रुपये पचास पैसे के आसपास स्टॉक को बाय किया था, ठीक है, और दो रुपये अस्सी पैसे के आसपास का मेरा स्टॉप लॉस है जो अभी तक हिट नहीं हुआ है, और जो कल का लो है वही मेरा स्टॉप लॉस है नया। अगर वो हिट हो जाता है तो डेफिनेटली इस स्टॉक से आप एग्जिट मार दोगे। अब मैं स्टॉक से एग्जिट कब मारूंगा वो आपको बता देता हूँ। मुझे लगता है पर्सनली ये वहाँ जाने के बाद दोबारा नीचे आएगा, इसलिए कह रहा हूँ भाई जब भी स्टॉक ऊपर जाए, ठीक है, आपकी कॉस्ट टू कॉस्ट निकले, स्टॉक से एग्जिट मार देना, ठीक है भाई। देख सकते हो स्क्रीन में ये आपका दोस्तों देख सकते हो, ये रहा, ये हमारा स्टॉप लॉस था दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे, और आपको मैंने बता रखा है कोई एक रेड कैंडल क्लोज करे दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे तो हमारा उसी लो का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। दोस्तों आप देख सकते हो जैसे मैंने आपको कल बताया था, ये जो कैंडल थी इसने क्लोज नहीं करा था दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे, ठीक है। ये मैंने I think BSE का चार्ट खोला हुआ है, nse का चार्ट खोला हुआ है, क्योंकि कंपनी आपकी दोनों वाले में लिस्टेड है, ठीक है। और दोस्तों देख सकते हो कल कंपनी ने, मतलब कल मतलब कल का डे इसने क्लोज कर दिया था। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया है हमें कंफर्मेशन का वेट करना होता है, ठीक है। अगर आपको अपना स्टॉप लॉस भी हिट करना है तो कंफर्मेशन का वेट करो, ठीक है। दोस्तों देख सकते हो ये जो कैंडल है इसका लो ब्रेक नहीं हुआ। मैंने आपको बहुत क्लियर वर्डों में कहा था बहुत बार, जो कैंडल दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे क्लोज करे उसके कैंडल के लो में आपको स्टॉप लॉस लगाना है। और मैंने ये भी कहा था दो रुपये पचास पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो स्टॉप लॉस है आपका कितना निकल गया, दो रुपये सत्तर पैसे के आसपास निकल के आता है। और दोस्तों यही मेरा अब लास्ट स्टॉप लॉस है बस। अगर दो रुपये सत्तर आया I am going to stop loss, मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। और दोस्तों अब आपको बताया था प्राइस एक्शन, ये जो लेटेस्ट न्यूज़ आई है स्टॉक में कि लगातार प्रमोटर अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं, तो दोस्तों ध्यान रखना जैसे यहाँ पर स्टॉक ऊपर गया था थोड़ा सा, ये दोबारा से ऊपर जाएगा ऐसे करके, ठीक है। ये एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लो यहाँ से बच्चों की तरह, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये ऊपर जाएगा और हमें यहाँ पर ही मौका निकाल के स्टॉक से एग्जिट मारना है, ठीक है। यहाँ का ये स्टॉक जाएगा दोबारा से, यहाँ पर जाने के बाद आप डेफिनेटली स्टॉक से एग्जिट मार लेना। मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक आपका तीन रुपये बीस पैसे, तीन रुपये बीस पैसे और तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास जा सकता है। वहाँ जाते ही आप स्टॉक में प्रॉफिट बुक कर लेना, प्रॉफिट बुक कर लेना या लॉस बुक कर लेना, ठीक है। और तीन रुपये बीस और चालीस जाने के बाद स्टॉक दोबारा से नीचे गिर जाएगा। तीन रुपये चालीस जाने के बाद स्टॉक दोबारा से नीचे गिर जाएगा, ठीक है। क्यों गिर जाएगा उसका रीज़न मैंने आपको अभी बतला दिया है इसके लेटेस्ट न्यूज़ के वजह से। प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग लगातार बेच रहे हैं। दोबारा से आपको यहाँ पर दिखाया गया कि स्टॉक ऊपर जा रहा है, लेकिन behind the scenes fundamental company में कुछ और ही हो रहा है। प्रमोटर अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं, प्राइस हमें बोला ऊपर जाएगा और आपके प्रमोटर बोल रहे हैं वो स्टॉक गिरेगा। इसका मतलब ये एक अपॉर्चुनिटी होगी स्टॉक से एग्जिट मारने की लास्ट टाइम। तो भाई अगर आपने स्टॉक को बाय किया है, जिस प्राइस में बाय किया है, जितने मर्जी का आपको लॉस हो रहा है, इससे एग्जिट मार देना, स्टॉक ऊपर जाएगा, ठीक है। अगर नहीं जाता है, ठीक है, तो आप अपनी खुद की रिसर्च ऐड कर लेना, ठीक है। बाद में बोला कि स्टॉक ऐसा हो गया वैसा हो गया, ये मेरा व्यू है, मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक आपको नीचे ही दिखाएगा, नीचे के लेवल्स ही दिखाने वाला है। अब इसको आप लाइक करो या डिसलाइक करो, जो मैंने बोल दिया, जो मुझे प्राइस में दिख रहा था मैंने बोल दिया। साढ़े छः रुपये के प्राइस में आपको बोला था बाय नहीं करना, बहुत लोगों का पैसा बचाया है फंसने से। और अभी भी कह रहा हूँ भाई ये स्टॉक ऊपर जाएगा, थोड़ा सा स्टॉक से कल्टी मार लेना। तीन रुपये बीस पैसे और तीन रुपये दस पैसे के आसपास जो भी प्राइस बनता है देख लेना, स्टॉक से कल्टी मार लेना। ये स्टॉक आपको डेफिनेटली लोअर लेवल दिखाने वाला है, ठीक है भाई। तो ये था भाई मेरा last video upon Vikas Multicorp. जिस दिन जो बात मैंने बोली है वो अप्रूव हो जाएगी, उसके ऊपर फिर एक नेक्स्ट वीडियो आएगा। बाबा नीचे कमेंट करके प्लीज़ ये मत बोला करो कि प्लीज़ सर vikas multicorp के वीडियो बना दो प्लीज़, ठीक है। तो अगर आप बोलते हो तो इसलिए मैं ये वीडियोस बना देता हूँ। इसलिए भाई इस वीडियो में इतना ही। मेरे हिसाब से Vikas Multicorp share is going to शून्य, ठीक है। अब बहुत लोगों को बहुत लगेगी, मिर्ची लगेगी, लेकिन ये तुरंत है। और साथ में आपके साथ शेयर कर दिया मैंने vikas multicorp share की लेटेस्ट न्यूज़ जो इस प्रकार से है, प्रमोटर्स अपना माल बेच रहे हैं पब्लिक को, इससे बड़ा क्या चाहिए आपको प्रूफ कि स्टॉक नीचे गिरेगा, ठीक है भाई। चलो बाय बाय।